आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, आज की हमारी इस वीडियो में से बोला है कि the objective function of LPP defined over the convex set attains its optimum value at. ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या बोला है कि हमारे पास एक ऑब्जेक्टिव फंक्शन है, ठीक है, एलपीपी का, और हमें उसका बताना है कि वो ऑप्टिमम वैल्यू किस पे अटेन करेगा। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हमारा एलपीपी का प्रॉब्लम है कोई, तो हम उसके लिए ग्राफ ड्रॉ करते हैं। ठीक है, मान लो ये हमारी एक्स वाई एक्सेस हो गई और उसके लिए हमने कुछ कंस्ट्रेंट्स के लिए ग्राफ बना लिए। ठीक है, तो हमें कुछ पॉइंट्स मिलेंगे इसके अंदर। मान लो एक ये पॉइंट मिल गया हमें, ये इसका क्या आ गया, फिजिबल रीजन। ओके, ये इसका फिजिबल रीजन आ गया। तो हमें उसकी ऑप्टिमम वैल्यू कहाँ मिलती है, कॉर्नर पॉइंट्स पे। ठीक है, ये कॉर्नर पॉइंट्स हैं हमारे। ठीक है, तो जब भी हम कोई एलपीपी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो उसका जो भी हमें ऑप्टिमम सॉल्यूशन मिलता है वो मिनिमम हमारा at least one of the corner point पे मिलता है। एट मोस्ट वो कहीं भी मिल सकता है, हमारा ओवर अ लाइन भी मिल सकता है, लेकिन एटलीस्ट वो हमारा कहाँ मिलेगा, one of the corner point. ठीक है, किसी एक कॉर्नर पॉइंट पे। तो यहाँ पे अगर हम ऑप्शन चेक करें तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो रहा है, ऑप्शन में बोल रहा है at least two of the corner, नहीं, ऑल द कॉर्नर पॉइंट्स, ये भी करेक्ट नहीं है। ऑप्शन थर्ड बोल रहा है हमारा at least one of the corner points, तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, option number third is the right answer. Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।